एक पकड़ लिया एक रही रोवती आशूतनमू रही धोती गंगा जी बवावुने टो होती फूर अवस्था बाली तेंद काईद धुर मारी और उस परदा अठाके फिर बाज के कोणी बरली वोद उपरवाना था उपरवाने गचे पिटीगी कि यूए ना कर दे侈 गांगा ने वल्यारा परदे ये रहे नहाली कौन लवला लगन कर देधा था अरमने जब शरू म का ल॥ा पिकाणी सुनाई तो फर भी तर्मीन कर थी मेरा गल्यारु तो थे al पैस मे ओप्लोगदार आ परदो बोली मेरे दुआ घ्म परद पेर परवाना छाटी कला लिया बेद लेख्या अन्यमोला मैं एक पहर की चरफू थी तू जब ते क्यों ना पोल्या परवाना छाटी कला लिया लेद लेख्या अन्यमोला एक पहर की चरफू जब ते क्यों ना पोल्या कि अपर परूप की कार्या केमा अर्ग ना गुर्टी तुमीठी मीठी बात करे था मैं थम थम कैप रखूथी पची वर्ता का तरम हो जुनका में उस्ते ना सर कूथी तिरी बाता ने सुन सुन के मैं शुकर रेदर कूथी कजे पची वर्ता का तरम बेगड़िया मन लूना गुट खला एक पहर की तरम हो जुनका तरम बेगड़िया करें लूना गुट खला एक फाहर की तरम हो जुनका लुट खला एक पहर की तरम हो जुट खला एक भी तरम बेगड़िया पर्यां क्या मैं पाडी मन एक दिन जोड़ गरगे उसनीच ना जानी ओ ओ मेरे जगर में खटके थी तेरी मिठी मिठी बाडी पहल मत है कुछ जान पतीना इव तेरी शकल पे छानी साजन के कुले हाथ गेर के साजन के कुले हाथ गेर के ओ तूरे अटा दिया ओ लाँ एक पहर की पर्पूती जबत तक ना पूला ओ परणा पाडी गाया देजल का न बोला एक पहर की पर्पूती जबत तक ना पूला पूला एक प्टकरे राच दें पीया हमारा मन में करते होगे कदे एकली की जान लिकर जा नूबी दरते होगे मेरे तोवन की खाचर बन मैं खूब बेचरते होगे मुर कौन करे था खान पीन की वूखे मरते होगे कुण करें था हां रिखी रिखी कुछे मरते होंगे कि कतिये तो बुखे हो गया पुए ने वजार मन दा कुण पूर्य दे था तू तर राज्या कथी पूल्या ममाज ते रभी नाचे डिरया ते मारा आज मेरे क्यों कुछ द्या था क्यूं प्रम्हाना खाटी दम देखाय मोला, तो पहेशे की ज़वुकी दम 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 दम. वे साजन याशू पूछन लागे आन्ग हुए काया मैं पति वर्ता का तरम जान केवा लोट गई पाया मैं एर बहुत लोगाई तरम ना जाने पर रहें छत्तर चाया मैं गुरुमान संग जीव का बचना मुश्कल से माया मैं एर लख मीचन बड़ी मुश्कल मिलता पय पीर मरद काच्छ लाँ प्रवान आट जीव का लाँ पड़ बड़ कीर पुटी जीव का लोगाई तरम का लोगाई पाबना परवाना लेके लकड़ हारे के हाथ से और साथ में लकड़ हारे को करके और जोधनाथ के पेश हो जाती है और राजा जोधनाथ ने राणी रूपानी का हाथ लिखित वो परवाना पढ़ा बहुत परसुन हुआ और कहा भई तेरी माँ के वास इस बाद को दुख बी मना अपने बच्चे को काल जेकर लगा कर और राज का हुछ जालता है ये कहते हैं के इसको दुख रता है यहां जीवते रहे कभी फेर में देंगे बहुल कर सन बगवान न की